जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल jacpur पे। तो आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है Class 9 के सभी छात्र और छात्राओं के लिए, क्योंकि ये वीडियो इतना इंपॉर्टेंट है कि इस वीडियो की सहायता से आपका जो weekly test है 10 तारीख को, उसमें तो ये हेल्प करेगा ही करेगा, साथ ही साथ जो आप लोगों का फर्स्ट टर्म का एग्जाम होने वाला है उसमें भी हेल्पफुल होगा। इसके अलावा आप लोगों का जो फाइनल एग्जाम होगा 2025 में, वहाँ पर भी यहीं से सवाल पूछे जाएंगे। तो वीडियो कुल मिलाकर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अभी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आपको नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। हम सबसे पहला सवाल पे आते हैं। सबसे पहले सवाल में आपसे कहा जा रहा है जो बास्तिल का किला है वो किस शहर में स्थित था? तो बास्तिल का किला पेरिस शहर में स्थित था। बास्तिल का किला पेरिस शहर में स्थित था। अब देखिए जो किला वर्ड है इसको याद कैसे रहेंगे, अगर हम ट्रिक की बात करें तो किला, किसी भी किला में जो अंदर दाखिल होता है, पहले ज़माने में जो भी किला होता था तो किला जहाँ पे भी बनता था उसके आगे में सैनिक लोग खड़े होते थे। तो किले के अंदर दाखिल होने के लिए, किले के अंदर जाने के लिए सबसे आसान रास्ता था पीछे से जाना, ठीक है। तो पेरिस प से पेरिस, प से पीछे से जाना, ठीक है। इस तरह से याद रखिएगा, आपको याद आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है हमारा, बास्तिल के जेल में कुल कितने कैदी छुड़ा लिए गए थे? तो बास्तिल के जेल से कुल कितने कैदी छुड़ाए गए थे? तो राइट आंसर हो जाएगा 7 कैदी, ठीक है। तो देखिए बास्तिल के कैदी, कोई किसी भी कैदी को छुड़ाने के लिए क्या करना होगा, आपको कुछ यूनिटी बना के जाना होगा, आपको साथ मिल करके, साथ मिल करके लड़ना होगा, साथ मिल करके उसको साथ में छुड़ाना होगा। कहीं भी जाइए तो सात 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 वर्ड आएगा ही आएगा, तो सात, ठीक है, याद रखना है आप लोगों को। अगला सवाल देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर 3 में कह रहा है कि france ki kranti के समय किस राजवंश का शासन था? जब france ki kranti हुई तो उस समय कौन से राजा का शासन था, ये बताना, बुर्बो राजावंश का शासन था, ठीक है। तो देखिए france ki kranti, बुर्बो से बेवकूफ़ बोलते हैं ना, बुर्बो से बेवकूफ़, है ना। तो france ki kranti के समय किस राजवंश का शासन था? तो भैया जो राजा था ना वो बिल्कुल बेवकूफ़ था, है ना। तो बेवकूफ़ राजाओं का जो शासन था, तो इसलिए वहाँ पर क्या हो गया, क्रांति हो गया। इस तरह से याद रखिएगा, याद रहेगा आपको एग्जाम तक। अगला सवाल आइए क्वेश्चन नंबर 4 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में आपसे कह रहा है कि फ्रांसीसी क्रांति के समय फ्रांस का राजा कौन था? अब आपको बताना है कि जो फ्रांस का जो राजा था वो कौन था भाई, तो वो लुई सोलहवां था। फ्रांसीसी क्रांति के समय जो फ्रांस का राजा था वो लुई सोलहवां था, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है आपका, सम्राट लुई सोलहवां का विवाह किस देश की राजकुमारी से हुआ था? तो जो सम्राट थे, जो राजा थे, उसका जो विवाह हुआ था वो ऑस्ट्रिया के राजकुमारी के साथ हुआ था, ठीक है। किसके साथ हुआ था? ऑस्ट्रिया के राजकुमारी के साथ हुआ था, इसको आप लोग याद रखिएगा।
यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, एक ऑस्ट्रेलिया होता है और एक ऑस्ट्रिया होता है, तो ऑस्ट्रेलिया को नहीं लीजिएगा, ऑस्ट्रेलिया को लीजिएगा, ठीक है, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। अगला सवाल देखिए क्या है हमारा अगला सवाल है कि लुई सोलहवां के राज्यारोहण के समय राज्य की स्थिति कैसी थी, यानी वहाँ पर जो राज्य की जो स्थिति थी वो आपको बतानी है। तो राज्य की जो स्थिति, राजकोष वहाँ पे खाली था, यानी कि जो है वहाँ पर भूख का यानी कि अकाल पड़ने वाला था, सब पूरा राजकोष खाली हो गया था, ठीक है, सब लोग भूखे मरने लगे थे। क्वेश्चन नंबर आते हैं सेवन पे, कह रहा है वर्साय का महल किस शहर में स्थित है। तो वर्साय का जो महल था वो वर्साय में स्थित है, बहुत से वर्षा देखिए वर्साय के बारे में बोल रहा है तो यहाँ पे वर्साय ही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग आठ पे, कह रहा है कि अमेरिका किस देश का उपनिवेश था। जब अमेरिका था वो कौन से देश का उपनिवेश था ये आपको बताना है। तो अमेरिका जो है वो इंग्लैंड का उपनिवेश था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है कि लिब्रे किस देश की मुद्रा थी। तो लिब्रे जो थी वो जो है फ्रांस की मुद्रा थी, इसको याद रखिएगा। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर दस में कह रहा है कि अठारहवीं सदी में फ्रांसीसी समाज कितने स्टेट्स में बटा हुआ था। तो जो फ्रांसीसी समाज था ना वो लगभग तीन स्टेट में बटा हुआ था, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्या है हमारा अगला सवाल है हमारा फ्रांसीसी समाज के कौन कौन से लोग कर अदा करते थे। तो फ्रांसीसी समाज जो थे वहाँ पर जो है तीसरे स्टेट के लोग जो थे वो कर अदा करते थे, ये याद रखना है आपको। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर बारह पे कह रहा है कि अठारहवीं सदी में फ्रांस में कितने प्रतिशत लोग किसान थे। तो अठारहवीं सदी में फ्रांस में नब्बे प्रतिशत लोग जो थे वो क्या थे, किसान थे। क्वेश्चन नंबर तेरह पे आइए। क्वेश्चन नंबर तेरह में कह रहा है कि इनमें से कौन तृतीय स्टेट में शामिल नहीं था। तो इनमें से कौन नहीं था भाई, तो पादरी वर्ग। कौन नहीं था, पादरी वर्ग जो था वो तीसरे स्टेट में शामिल नहीं था। क्वेश्चन नंबर आते हैं फोर्टीन पे, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस वर्ग को कुछ विशेषाधिकार जन्मनान से प्राप्त है, यानी कि जन्म से उसको कुछ विशेषाधिकार दे दिया गया था। तो वो कौन सा था, प्रथम स्टेट भी था और द्वितीय स्टेट भी था, इन दोनों को जो है जन्म से विशेष अधिकार दिया गया था। क्वेश्चन नंबर आते हैं पंद्रह पे, कह रहा है कि टाइथ को किसानों से वसूलने का अधिकार किसे था, यानी कि टाइट क्या था, एक तरह का कर था, धार्मिक कर था, तो इसको वसूलने का अधिकार किसको दिया गया था, तो प्रथम स्टेट्स के लोगों को दिया गया था, ऑप्शन नंबर ए। तो आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। ये इसका part 1 था, जल्दी इसका पार्ट टू लाया जाएगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाले आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you.